वाहे बुझी का ठाक्सा वाहे बुझी की फटे सेमीनार दे विच आयोए मुख बुला रहे हैं दा वी ऐसी समू संगता दिली दी समू संगता है थे बैठियां याने वाखवा के लाके तो वाखवा के जथे बंदियां दे नुमाइं दे इंडिविज्यूल तौर दे वीर सेवा करन वाले सारे थे आयोए ने उनना सारे वलों असी मुख बुला रहे ज़दे थे आयोए नननों वी जीया आख देया तो उनना दा बहुत-बहुत तनवाद कर देया सो सेमिनार आसी जड़ा हुन शुरू करन लगे हैं उस तो पहला जड़ी विचार में आप जी देना जरूर सांजी करना सा, सो ए सेमिनार दा जड़ा उपराला कै सकते हैं आप यह जड़ी विचार है ना सारे नौजवाना वीरां देवेचे जड़ी मान देवेच आई पिछले डेड़ दो साला तो इस तरह ही कठे हो के बैठ दे सी ते सोच रहे सी कि कुछ किता जावे क्योंकि सारे वीर वाखवा के लाकें देविच कुछ ना कुछ सेवावा निबा रहे ने मकर एक्च्वल तौर ते जड़ों कोई बेपता अंदी है ते उस विले सानू ओधा जड़ा रा लबन वास्ते सानू सोड़ी परशानियां महसूस करनिया पेंदिया ने तासी सारे इस और पंधक विदवान ने और ना राफता कायाम किता है जावे ॉर थे जड़े है सेमीनार्स एक मुटिंग्स जड़ी हस तना किती जां जिदे भी सानू सारे हैनू सेन्थ मिले की आसी करना की है साड़ा करंदा तरीका की ओना चाहिए था है असी जाना किते है पोचना किते है साड़ा मकसद की एगा सो उस मकसद दे साब देना ये काफी लम्मे समेतों विचारां चल दिया आई या बैठका हूं दिया रही है जिदास प्रमान ये है कि आज जसी है थे आके आप बैठे हैं मैं उन बेंती करांगा प्रोफेसर जगमोन सिंग वीर जी हो रहानू जेड़े की सिख वर्ड नियूस दे मुख एडिटर भी है गे ने संपादक ने मनुखी अधकारां दे लई जिड़े कारेशलियां कर दे ने मनुखी अधकारां दे ली जड़े हाक दी जड़ी अवाज आए उन्नू उठाउं दे है सिख लीगर जड़े वीर है गे है उन्ना दी विद्या वास्ते भी जड़े उपराले कर दे है तो मैं बेंती करांगा सब तो पहला प्रोफेसर जगमोंद सिंग हो रहा है, वीरी जीनू प्रोफेसर जगमोंद सिंग जी परमसुतकार ऑग सिख भू झो वार सु फते परवान करो वाहिगुर जी का खाल्षा वाहिग जी की फते दिली दा पंजाब नाल दिल्ली दा सिख जगतनाल बड़ा डूंगा सबन्द है दिल्ली ने सानू बहुत कुछ दित्ता है ते साड़े कुलों बहुत कुछ लेया भी है आज जे पंजाब साड़ी मापूमी है पंजाब तो बार हिंदुस्तान विच दिल्ली विच वस्ते सिख अनाल जो होंदा है जो नहीं होंदा उस हडली बहुत ऐहमियत रख़दा है बाबा बगेल सिंग तो लेके नवंबर 1984 तक दिल्ली ने सानूख खुशी ते पीड़ा दोनों दिती है ने अज दिल्ली दे सिख जगत दा की हाल है दिल्ली विच कितने सिख वस्ते ने दिल्ली दे समाजक सियासी ते तार्मक हलात के हो जएने दिल्ली विच पल दा सिख दा बच्चा पंजाबी बोल दा के नहीं बोल दा दिल्ली विच वस्ते सिख नूँ पंजाब दी पीड़ा दा किन्ना का फर्क पैंदा है या नहीं पैंदा इस सारे स्वाल निरंतर सानू छोंदे रहे और ए जड़े पंच्छे नौजवाना दे नामे थे लिखे होए ने पिछले दो सालातों गाए बगाए हर मीने दो मीने बाद एकतर तामा करके इस विचारवटांदरे नौँ अगे तोर दे होए के कोई स्थाई हाल लबन दी लोड है स्थाई हाल लबन तो पहला मसले नौँ विचारण दी लोड है के प्राबलम है की ते इना सारियां गल्ला नौँ विचारवटांदरा कर दे होए इस मीने दी शुरुआत विच पिछले मीने दी अंतले दिनादे विच इना वीरा ने फैसला कीता है कि दिली फते जथा ना दी जथे बंदी बनाई जाए ते जथा बनाया जाए ओ जथा जथा जड़ा के अकाली जथे दी याद ताजा करे जड़ा अकालनू समर्पत होवे जड़ा अकाली सोचनू समर्पत होवे अकाली दालदी सोचनू नहीं जड़ा अकाल ते अकाली सोचनू समर्पत होवे ते एस चीजनू सन्मुक रखदे होए इना वीरा ने दिल्ली फते जथा बनाया ते मैं सब तो पहला इना वीरा नो मुबारक बात देना कि असी एक अजेहा फोरम त्यार करिए इस दिल्ली फते जथा एक ऐसा प्लैटफॉर्म बने बन जाए बने का मैंनुवास है जिते असी होए 71 मिलो मेरे पाई दुबदा दूर करो लिवलाई दे सधान्त अनुसार मिल बैट के विचार करन दी जिड़ी साधी इतिहासक परंपरा उसनुँ असी मुर्तो ताजा करी है उस परंपरा दे तैत असी अपने वक्रेविया नुस रखी है कोई दिक्कत ने लेकिन असी ए जरूर देखिये भी असी होन अजो के हलात विच संसार दे हानी बढ़न दे लई असी की उपरा ले करने हैं असी किस तरह इस गल नों अगे तोरना है हर महले विच दिली होन शेर नहीं सूबायRET इस सूबे दे वक वक हलक्याय विच वक वक प्रॉबलम से गियाने लेकिन कुछ न कुछ कॉमन प्रॉबलम्स जरूर है गियाने जिना दी पैचान कर उननों फोकस विच राक के इसानों कुछ अचीव करन दे लई उपरा ले करने चाहिए देने मेरे साथी मेरे वड़े वीर जिनने 84 तो बाद दे हलाते तिहासक पुस्तका लिख के उनने तुड़ेनल सिधान तक गल्ला करनीया ने और सारी सिधान तक और पेक विच सारी चीज नो देखना है मैं तो आदेनल अपनी एक पिछले तीयां सालां तो जिस तरीके देनल वख वख खेत रहाते विच काउम दे असी जंग जू हो रहे हैं उनने विच व सानू की लगदा मैं बहुत क्लियर है के मैं solution-oriented गल्ना करना चौना I want to be part of the solution not the problem मैं के लिए रहां के दिल्ली दे सिखां को प्राब्लम्जा एक बहुत वड़ा पहाड है गा 1971 विच दिल्ली सिख गुर्द्वारा एक्ट बनेया क्यों बनेया कि वे बनाया गया एस नुत्वानू लबना पवेगा आज दिल्ली सिख गुर्द्वारा परबंदक कमेटी दा की हाल है कौन पर दा आने कौन जनरल्स कतर है आज दे वेले ये इस कड़ी दे विच समझना भी मुश्कल हो या प्या है समझी नहीं आ रहे है इक जे आप पंबल पूसा साड़े सामने रख दिता क्या है ते जिस तरह असी मेरा मतलब है के जो एक हिंदुस्तानी सिस्टम है गा उसनू अपना के ते असी जड़ाय आपणियां जड़ियां कौमी कार गुजारियां ने उस तरीके नलोस नू चला रहे है कोड़े दी लिद चुकन वाले नवाब कपूर सिंग लब दे नी पहे पर नवाब कपूर सिंग साड़े विच्चों ही पैदा हो यासी साड़े विच्चों ही पैदा हो यासी ओ नवाब कपूर सिंग हुन कित्थों आएगा ओ नवाब कपूर सिंग के में आएगा ओ बाबा बगेल सिंग के में आएगा जड़ा दिल्ली फत्र करके caren war मैं चलिया यहाँ वापस- Tunja पूरी दिल्ली फत्र करके कर üstरा मैं पंजाब चलियाँ हुटे साड़े छोटा जού कोई ओदा सानू तो अनूममे ले जावे असलिए ना पाई यह नहीं मैं वापस दे सकदा इस तो वड़ा दे के कोई मेरे को लो यह लेना ते सोचे जा सकता मैं दिल्ली गुर्दवारा परबंदग कमेटी दी करप्शन एक्सपोज दे कर रहे हैं लेकिन मैं एक्सपोज इस करके कर रहे हैं कि थोड़े दिना बाद मैंनू केड़ा ओदा मिलेन वाला हर चीज जेड़ी है गीए ओपावर कंट्रोल देता है हो गई है नवाब कपूर सिंग नहीं लब रहे नदिली च लब रहे नवाले दे गुर्दवरे वी च लब रहे सोचो मैं मैं नूहों रीसेंटली नौजवान दा लेक पढ़े है वर्ल्ड सिख न्यूज दे उस विच एडिट कर दे होए तो कंदा भी imagine करो अखा मीच के सोचो के सिखां दी संगत बैठी होई है आपस विच वचार वटांदरा कर दे पेने ते होना विचो एक सिख कंदा भी आया जिड़ा कपूर सिंग है गए ना जिड़ा लिदि चुक रहे है पक्खा चाल रहे है सेवा कर रहे है एसनू असी परदान बना दे ना है एसनु नवाभी बक्षनी है तुसी मैनो आज पंजाब पंजाब तो बार दिल्ली देवेच आपने किसे गुर्दवारे देवेच आपने किसे परबंद कमेटी देवेच आखमीच के दसो बेजेडा सेवादार सब तो बदिया सेवा करदा प्या होवे ते साड़े मानवेच आजाए यारी इसनु परदान बढ़ाने है हो सकदा असी कदी भी नीचा मांगे असी ये सोच अच्छा किनना का पड़े आओया है ए टोंगते नहीं करदा प्या रबते ते गुरू ते विश्वाश वाली गल ते ओस विश्वाश चो फिर परापत होके ओस सिख नु असी ओ नवाभी दे देनी ते ओस ने फिर ओस तरीके नल ने बाणी ए जड़ा साड़ा सारा क्राइसिस ओफ कॉन्फिडेंस जड़ा है ओ आज भी चल रहे है सिख दा सिख तो विश्वाश उट गिया है मेरे साथी प्रफेसर दिलीब सिंग छे जून नु दरबार साब ते हमला होया दास जून नु असी बंबई वीच एकतर होय ते मैंनू केंदेने बेटा एक काम हून जा रहे है ही वस अ बिग विजनरी हमला दरबार साब ते होया हून इस तो बाद सिख ने सिख ते विश्वाश नी करना ते उस वेले तो लेके आज तक तुसी देखो साड़ा विश्वाश आपस विश्वाश बहुत काट लेगा सो मैं इस सारा बैगराउंड थोड़ा जैस करके दसे है के मेरी नजर विच वी हव तो स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच साड़े पांसो साला पहला जिवें गुरु नानक पिता ने गल चलाई सी वो उस तरह लियां ते चल दे हुई ए बी सी तो उड़े एड़े तो सनुकाम शुरू करना पवेगा विच कारला रा कोई नहीं है गा ते कुदरती साड़े पांसो साला साथ बाद आ रहे है तो सी ए बी सी दी तो शुरू करना कि मैं कोई चार-पंज नुक्ते लिखेने जो मैं समझना दिल्ली दे सिखा लगी दिल्ली फते जत्ते दे लगी एक राह हो सकदेने स्टेप्स हो सकदेने जिदे तैत असी चलना है कि पहला स्टेप मेरे हिसाब नहागा है करेक्टर बिल्डिंग दा विश्वाश बहाल करन दा गुरू ते विश्वाश करन दा काल पुर्क ते विश्वाश करन दा ते जो सिख आरशे अनशार सिखी जड़ी पर फुलत करनी है की है सब तो पहला उत्थों शुरुआत करी है जिस कौम दा करेक्टर नी and the character of a community is determined by the collective character of individuals उस करेक्टर नू बहाल करन दी लोड है गी है जिस करेक्टर नू देख दे हो एच जज अठार्मी सदी विच कहन दा सी होन सिख ने बयान दे दिता है और किसे दे बयान सुनन दी लोड नहीं है राबदा बंदा है यह चूट नहीं बोल सकता इन्हें जो कहता हूँ final बयान है गा उस करेक्टर नू बिल्ड करन दी लोड है गी है फ्रॉम स्क्राच फ्रॉम एबी सीटी फ्रॉम दे बेसिक्स अपने बच्चे ते बच्ची नू वी ओस करेक्टर दा मालक बना उन दी लोड है गी है आसान नहीं है वेरी डिफिकल्ट बहुत लंबा रस्ता तै करना पहेगा पर शॉर्ट कट सलूशन आसी बहुत चेर तो लब दे पहे हैं परदान बदल देए सकत्तर बदल देए कमेटी बदल देए बंदे बदल देए इस सारा इंडियन सिस्टम दे तैत है बुनियादी जड़ी साड़ा करेक्टर विच डिफॉल्ट आया हुए है डिफॉल्ट आया हुए ने उननों चैलेंज करके तो कैच दे बिल बुल वाइट सौंस सानू मेरा मतलब है पूरे कस के लगाम पकड़के तै आपने इस सारे मसलिनों हल करना पहेगा मैं स्पेसिफिकली इस गलते जोर देना चावाँगा जितनी भी दिली दी अबादी है जितने भी साल लगण अज हर बच्चा ते बच्ची माबाब गरीब दा मिल क्लास दा अमीर दा चौंदा के बच्चे पड़े लिखे होन ते मैं समझना के बहुत सारी गिंटी विच बच्चे ते बच्चियां आपने पड़ाईदा सपना नहीं पूरा कर सकते बढ़ियां मजबूरियां सामने यांदियां ने लेट दिली फते जथा रिजॉल्ब फैसला करन के असी कोई अजेहा महौल तियार करिये कोई अजेह सिस्टम डिवेलप करिये दस साल लगन वी लगन पंजाल लगन उमर लग जाए जिदे विच सिखन दा बच्चा जो ओपड़ाई करना चौन दा उस तो वांजया ना रह जाए अक मीच के सोचो कार्च बिमारी आ जावे पढ़तू पैजन दा है और बिमारी आ दा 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 जा रहे है कितों आणगे पैसे इलाज ले दिल्ली फते जाता प्लैनिंग करे कैसे दिल्ली विच वस्ते सिखन दी हेल्थ दा पूरा क्याल रखांगे ओचाए इंशॉरंस रहें करिये ओचाए कोई होर मेथर्ड अपनाईए एक कलेक्टिव सोच अजे ही पैदा करिये जिसनाल असी आपनी काउम दे इत्थे वस्ते लोगां दा ख्याल रख सकीए एज्यूकेशन सिर्फ इंडिविज्यूल ना रिलेटेड नहीं रहनी चाहिए दे संगत दी भी एज्यूकेशन करन दी लोड़ेगी है एक अंदाजे अनुसार गुरपुर माते असी करोडा रुपे खर्च कर दिनने हैं तुसी किसे नू मी काऊगे के तुसी गुरपुर पे करोडा रुपे खर्च ना करो किसे ने नहीं सुनना असी आल्टरनेटिव्स बिल्ड करिये उननुस लोग सपोर्ट करणेगे प्रोवाइड करो आल्टरनेटिव्स मैकसिमम आल्टरनेटिव्स प्रोवाइड करो गुरु नानक ने किसे नू ए ने रोकिया तु पित्टरा नू पाणी क्यों दे रहा उकन तु मैं खेता नू दे रहा दूजरा दिखा यह नहीं किया तू ओ ना कर अज साड़ा परचार साड़ी शब्दावली साड़ा आपस विच बोल तकरावाला है तो यह नहीं करदा, क्यों नहीं करदा, ऐ पाठ क्यों करदा प्या, ओ क्यों नहीं करदा प्या, ऐ इस तरह क्यों है, ऐ उस तरह क्यों है, ऐसी इदे विच्वी, लडाई नू, दुश्मन दे कार लाके जान दिब जाए, विरोधी दे कार लाके जान दिब जाए, आपने कार विची ले आये हैं इतने ज्यादा वड़े पदर ते ले आये हैं कि आसी आपस विची लड़ पए रहे हैं जिड़ियां साधियां में प्राबलम्स ने उत्थे दियां उत्थे ही फिर दियां पईयां मैंनों पूरा यकीन है तुसी वाक वाक जते बंदियन अलसबंदत ना अजवान ते हो बजर्ग बैठे हो तुसी बड़े हो जे सेमिनार देखे हो ने वेर वी अर पार्ट अव दी प्राबलम तुसी वार वार होई प्राबलम्स दो रहाए जा रहे हैं साड़े गुर्पुरब मनावन दा तरीका आज तो चाली साल पहला मी ओई सी आज भी होई है कोई फरक नहीं है हाँ लंगर वेच असी वराइटी बहुत ज़्यादा ले आउंदी है बहुत ज़्यादा वड़ी वराइटी ले आउंदी है लेकिन असी सोच दी वराइटी नहीं ले ले सानु चंगा लग दा ये कहना वो तो कुछ ज्यूज इस तरह कर देने अरे हाँ भई ज्यूज कर देने तुसी की कर दे हो तो अड़ी सोच के ना फरेक पया तुसी के हो जे फंड्स मुहिया करवाएने के किसे सिखनू जेड़ा हैगा ओपड़ाई देले ही प्राबलम ना आवे ते आपा मिडल क्लास या मिडल क्लास तो ओपड़ वाले सिख थे बैठे हैं दिल्ली बीच कितने गरीब सिख रहन देने सानु चंगा लग दा स्टे इते बोलना गरीब का मूँ गुरू की गोलक कितने गरीब सिख रहन देने हैगे ने हैगे ने बाजी नहीं हैगे साठी सारी लेंगवेज विच गुर्द्वारे दे विच सेमिनार दे विच आपसी बोलबानी दे विच डायलोग दे विच प्लैनिंग दे विच गरीब सिख मनफी है He does not exist साड़ी पॉल्सी दा वह हिस्सा ही नहीं एगा क्यों वो केंदा मैं न सिकलीगर केंदा मैं न वो जो क्या उसकी उनु केंदा ने कानू गो कोल तसीलदार कोल न जाती प्रमान पत्र लेने गया वो बोलता है तो क्या बात करता है याई सिक कभी गरीब होता है कहना बहुत गरीब है कहना नहीं है है ही नहीं वी एव लार्जर दन लाइफ इमेज साड़ी इमेज एगी वह उसी कितने अमीर है कवरमिंदर परताब सिंग जिननने मिशनरी काले दिलेर चलाई कहने जित्यालना सोचो असी सोशली गरीब असी एक्टोनॉमिकली बैंक्रप्ट as a community as a community I mean individual success stories है गी अने साड़ी है no doubt पर in totality असी बहुत ज़्यादा गरीब है गया साड़ी पर कैपिटा इंकम किन्नी है गी ये purely सिखांग इस कड़ के ते देखो फिर आपनो पता चलेगा साड़ा wasteful expenditure किन्न है गावे सानू ओ असी उसनो calculate करके देखिए फिर सानू पता चलेगा असी employment empowerment entrepreneurship skill किन्याग develop कीती है ने आप सुछ असी जे ओ देखी है जदो गुर्दवारा साफ दे बार कुश्वान सिंग लिखता हूंदा सी सानू ही बड़े बड़े स्कॉलर होड़ा केंदे ने पहला केंदे होंदे संजदो असी छोटे सी बिस सिख ना कदी पी एक ने मंगदा ने ना मंगदा हाज मैंनों मंगदे वे नजर आउंदे ने बड़ी तकलीफ हुन दी है पर कले तकलीफ होन ना लिक फीलिंग ना जाके कार जाके ते फिर जिस विले हैसी उस चीज नो पुला देने है ज़तो किसे फाइस्टार होटल विच थ्री स्टार होटल विच रेस्टोरेंट दे बार किसे सिख नो दर्वाजा खोल दे हो ये देख दे हो ते तो अंतकलीफ होन दी है ये गुरु गोबिन सिंग दा सिख किर्थ आपनी जगाते है मैं नहीं कहन दा कि वो किर्थ कर रहे है ते उसनो मैं छुटे आ रहे हुआ बट कि ओ किसी चीज दा किसे फिनॉमनन दा हिस्सा है गा सदार कपूर सिंग आपनी स्पीच विच केंदिसन चेड़ा विरोधी है न तो आड़ा उदी प्लैनिंग ए वे के तो आनू किनना कू कसे आराबना आ दिता जावे के तो आड़ी हाइस्ट एमबिशन है होवे के मैं न ओस अमीर हिंदू दी कार दा ड्राइवर हाँ के तो दे विची मान करन लग पाँए देखो मैं के ना वड़ा ड्राइवर हाँ दोस तिंग्स आर ओवर नो डाउट असी आपनी पंजाब तो बार, हिंदुस्तान तो बार और इत्थे वक वक हलकियां दे विच आपनी कामियाबियां दिखा के असी बहुत अगे लंग गए हैं पर हलेवी लीस्ट कॉमन डिनॉमिनेटर जिड़ा है गया उधियां बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैंगियां ने जिन अनु एड्रेस करन दी लोड हैंगिया मैं समझना वहाँ मैंनु वीर गुर्दीप सिंग जी ने इस सेमिनार तो पहला किया भी देखो गाले हैंगिये भी तुसी इत्थे तक भी सीमत ना रहना के भी प्रॉब्लम दे सलूशन की ने सलूशन नो इंप्लिमेंट भी किमे करना ओ भी ज़रूर आपने वनों कुछ ना कुछ दास के जाओ बाद विछ तो आड़ा काम हैगा मेरे गोचरे ए प्रॉब्लम्स जेडियां ने जिननक मेरा एकनॉमिक्स ते कमेर्शल बैग्राउंड दस्ता है यू कन अड्रेस दिस प्रॉब्लम आइधर ओना माइक्रो बेसिस और ओना मैक्रो बेसिस या बहुत छोडे पदर तो आपां शुरुवात कर सकने हैं या बहुत वड़े पदर तो कर सकने हैं दिल्ली जे सुबा है उन्हें एक तरीकत ये हैगा कि मैं एक ब्लैक बोर्ड लावाँ दे हो दे हो ते 200 प्रॉब्लम लिख दवा ते 200 प्रॉब्लम लिख के फिर मैं कवाँ चा पी के यार प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा ने अपने को लो कुछ नहीं हो सकता तेंक यू वेरी माच तुसी ये कार सकते हो ते कार लबो दूसरा ये अगर भी पाई कमेटियां बढ़ाओ कोडिनेशन करो एक प्राब्लम और जल्द बाजी नहीं there is no quick fix solution किद्रे भी किसी भी area दे वेच तुसी को भी असी education of six in Delhi दे विच बदल ले आउना है पांच साल लगणगे policy frame करन दे ले तिन मीने लालो चार मीने लालो व्योंत बंदी कर लो फिर उस तो बाद तुर्पाऊ फिर उसनू implementation दे विच लेलो इनू पूरी दिल्ली दे पदरते लागू कर दे ओ या पंजो नौजवान जेड़ेने तौडे पंजानू नाल लेके आपना एक जेड़ा हेगा इलाका चोन लेए वीर इकबाल सिंग जहांगीर पूरी इलाके दे विच नितने इम तो लेके पंजाबी दी जुबान नूपर फुलवाद करंडली और बच्चियां दे विच पढ़ाई दी योगतन वदाउन ली उपर आला कर दे पेन असी एक फैसला कर लिए आज कर लिए तुसी आज कर लो कर लो अगली कर तरताच कर लो कोई जल्द बाजी नहीं पर मैं एक सुझा आ दे रहे हैं तो जी को जी आसी न पूरी दिली दे विच जहांगीर पूरी इलाके विच ऐ जिड़े पांच पैरा मीटर ने और ए जिड़ा सलूशन है गा ए इस सिर्फ कर आँ करकर पहुंच के ते तांफ होना है सिर्फ गुर्दवारे गुर्दवारे साब दे विच परचार करके लेक्चर दे के दस के बोल के तुझी पंजाबी पढ़या करो जी नहीं मैंनो इस वीर्दी ड्यूटी लानी पहेगी भी तेरे आले द्वाले पंदरा करने इना पंदरा करा है वेचे तू हफते वेच एक वारी दो वारी जिन्ने वारी ओकेंड जाने ते वो इस टारगेट नू अचीव करना हाउस टू हाउस इस कार वेच हार कोई जी पंजाबी बोलदा, लिखदा, पढ़दा होए हुँ सानू एई नहीं पता तुसी देखो हैरानी दी गालेगी ये गूगल ते सरच करके देख लवो पारस्सरकार दिल्ली विच वस्ते सिक्थान दी मरदम शुमारी कुछ होर कहन दी दिल्ली कमेटी कुछ होर कहन दी कुछ माहिर जिड़े ने कुछ होर केंदे ने वो पंबल पूसा बने है we don't know the exact population of six in Delhi इनिया का गलना कार देती है कि इने कि सानू ओ जड़ा basic एक parameter होंदा है जिदे तो आसी कोई गलनू अग्ये तोरना या उठाना होंदा है ओ यी जड़ा है गया confusion दी लपेट विच आ गया है clarity ले आके बहुत clear होके specifically सानू इना चीजा ते काम करन दी जड़ूरत है मैं जिदे दिल्ली फते जथा दे वीरा नू वदाई देंदा हाँ मैं आस करदा हाँ के एक एक कदम चलके जिस तरह अजो के समय विच असी पंजाब विच भी उपरा ले कर रहे हैं ऐस तरह न दी है meetings और forums जिनिया वाद तो वाद करो हाँ मंतिय सिंग जी उस्ते ज़्यादा जो और देंगे दिल्ली काम दी खान है है नँ इते जिन्ना काम करो थोड़ा है तो आड़े कोल दिल्ली दे सिखां कोल एक बहुत वड़ा एक दियानतदारी तो आड़े मोड़ें ते है हिंदुस्तान दी राजधानी है दुनिया दे सारे अमबैसियां जेडियां इते ने तो आड़े वर्तारा तो आड़े बोली तो आड़े जबान सिक्किम विच बैठे शिलांग विच बैठे सिख नुझे पीड़ा हुवे जे ओ सिधी गल दुनिया तक ना पहुंचा सके तो आड़े डूटी है तो सी करनी है पंजब वाला ते पाँज कंटे दाहुं शफर स्फरता है करके या तेज ट्रेना रही तिन कंटे चार कंटे मेए डिल्ली पॐंच के आपनी गल कह सकता है दूर दूराडे वस्ता सिक्क अपनी गल नहीं कह सकता तो आड़े जम्मिवारी है उस जिम्मेवारी नो भी पहुंचाना पहेगा ते जिम्मेट उसी कौम दे विच दूरियां दूर करन दी जाती दियां, क्लास दियां, दूरियां दूर करन लगे हो यो ऐसे तरह ही दुनिया दे होर लोका ने किन्य किते बैठे वीर ने हम है, जान बुज के पुछ्छ रहे हैं किन्य का अपां अंगरे जी अख़बारा पढ़ने हैं किन्य का अपां देख दे हैं कि दो दिन पहला Amnesty International दे दफतर ते पारसरकार दे Enforcement Directorate ने रेड मारी है क्यों मारी है? एमनेस्टी इंटरनेशनल सारें दिली काम कर दिये सिखांदे लेवी उसने बहुत हाद अनार हमारे 84 तो लेके होन तक जदो जदो भी लोड पहन दिये मार दिये कि असी आज खुदगर्द होके कि वहले ये सोच के ये भी नहीं सानू हले लोड नहीं है वैसे लोड हेगी है और निरंतर रहन इह नहीं है ते काबल दे रहन वाले अले नित्म एमाने ते साड़ी ते हमेशा कुछ ना कुछ ना कुछ चल रही रहने आस ही हमेशा ही टकरा दे वेचे रहने ते फिर अमनेस्टी दी ते सिर्फ लोड बेस्ट भी नहीं है I mean it's not it's not very एक पिक्यूनियरी इंट्रेस्ट नहीं है क्योंकि सानु एमनेस्टी दी लोड बेढ़ी है इस करके असी एमनेस्टी लिए आदा नारा मारी है ए बड़ी एक छोटी जी गाल होएगी वैसे भी साड़ी लोड है गी है कि असी मेरा मतलब है अजे यहां जथे बंदियां दे मेंबर बनिये अजे यहां जथे बंदियां दा साथ दईये ते लईये काटगिंटी कमिशन तो अड़ाई थे हैगा डिली दे विच सिकली गर वस्दे ने उनननु जाती प्रमान पत्तर किन्याक नू मिलेया कि नियानों मिलाउन दे ले यासी उपर आला कर सकने है यह सारे स्वाल जिड़े ने उत्वाडे सान्मुक ने मैं यह समझना कि कैन्वस बहुत वड़ा है यह वड़े कैन्वस विच अक्सर बंदा गवाच जानदा है अपां गवाची है ना अपां फोकस विच रहे के दो तिन चार पंच मुद्यां ते काम करिए उना विच रिजल्ट्स लेके आईए कौम दे विच जड़ा एक निराशादा महौल है गा है ना तुसी नाजवान भी बज़र्ग भी जित्थे भी कठे हों दे जी कुछ नहीं हो रहा है ना ओ दूर करिए ते मैं नो पूरा यकीन है के फिर एकवारी मोड़ा पह जाएगा ते असी काम दी विगडियो इनो सुरन दे विच अपना योगदान पालांगे बाकी माराज नो आप जो मनजूरे होई होना है एस आसनाल के तुसी सारे सुहिर्दतानाल इस प्रोसेस दे विच चल दे रहोगे अपने अपने सरदारियां कायम करके भी चल सक दे ओ दिली फते जथे दा साथ दे के भी चल सक दे ओ इना बच्चे नो मी वाहिगरू अकाल पुरुक सेद दे वे एस आसनाल एस अरदासनाल में आप सब तो खिमा मंगना फते परवान करो वाहिगरू जी का खाल सा वाहिगरू जी की फते कर दो अर दो, झूज झाल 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 झाल